सेर्केट जिसमें जो करंट है वो चेंज हो रहा है जो क्या हो रही है इससे क्या होगा कि करंट की वेरेशिन में चेंजींज आ रही है तो जो हमारा magnetic flux होता है उसके साथ current की जैसे magnetic flux link हो रहा है उसमें भी changes आते हैं अपने जो circuit में current changes आ रहे हैं उसके साथ magnetic flux में भी changes आते हैं self inductance की बात करें तो self में जो अगर current में जैसे coil है इसमें अगर changes आ रहे हैं single coil में तो उसके flux में भी changes आएंगे इस तरह से इसे show किया जाता है तो अगर हम faraday law induction में देखें तो जो EMF induced होगी circuit में उस time में वो क्या होती है opposite होती है जो जितना flux change हो रहा है उसके opposite होगी यानि कि जितना current में change आ रहा है उसके opposite होगी ये बोल सकते हैं जो EMF induced होगी तो जो EMF induced होती है उसमें circuit में जो EMF induced होगी उसे हम EMF of self inductance बोलेंगे self क्यों बोलते हैं self इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो flux में changes आती है जो produce होती है circuit में वो अपने आप ही होती है इसलिए इसे self बोला जाता है और इसे ही self inductance बोला जाता है self induction को हम कैसे define करेंगे देखिए जो हमारी self inductance होगी वो क्या होगी circuit में circuit जो की वो property जिसमें circuit में change आते हैं चेंज आते हैं circuit के current में अगर circuit के current में change आ रही है तो उसमें जो EMF induced हो रही है circuit में वो oppose करेगी जितना change होगा current में उसके उतना oppose करेगी यही self inductance की definition होगी जो magnetic field होती है उसे B से denote किया जाता है magnetic field किसी भी particular point पे वो proportional होगी current के यानि I के पूरे circuit में और जो magnetic flux होगी जिसे कि हम psi M से denote करते हैं जो magnetic flux होती है वो भी proportion होती है I के यानि कि phi इसमें phi जो होगा वो proportional होगा I के और proportionality के जगा हम L को लिखेंगे L जो प्रोपोंस्टेंट होगा और यह is equal to होता है and psi M की, psi M किसका sign होता है? psi M magnetic flux का sign होता है magnetic flux का जो भी proportion होता है यह equals to होता है I की या फिर कहीं proportion होता है I की तो L को हम कैसे represent करेंगे? L ऐसे लिख सकते है L is equal to phi upon I L is equal to phi upon I या फिर L is equal to N psi M upon I ऐसे भी लिख सकते हैं ठीक है? अब यह जो L है L जो की constant है और यह depend कर देगा सरकेत की geometry पे और जो medium है जिस उस medium की क्या permeability है इस चीज़ पर depend करेगा और इसे ही coefficient of self induction बोला जाता है या फिर कहें self inductance बोलते हैं circuit का जो unit होती है self inductance की वो weber's per ampere होगी या फिर henry में होगी अब देखिए कि इस में self inductance की जो definition है जो कि हमने की है अगर medium air है अगर medium क्या है air है उस medium के लिए यह जो definition है वो satisfy करेगी जिसकी constant permeability होगी जैसे की air उसकी constant permeability होती है और medium जिसकी permeability constant नहीं होती जैसे की ferrous medium होता है तो उसमें यह क्या होगी constant नहीं होगी satisfy नहीं करेगी तो जो self inductance होगी वो कैसे define करेगी self inductance को हम define कर सकते हैं एक और form में कैसे की यह क्या होगी ratio होगी infinite single charge की जो flux linkage में होगी किसकी to the infinite charge की जो current produce होगा उसमें यानि की L is equal to d phi upon dl ठीक है जो की henry में होगा यह जो d phi है यह self linkage of circuit को बताता है जो की webbers में होगा और यह current i की वजह से होगा और equal होगा n psi m के ठीक है psi m जो की magnetic flux है और L जो है L यह self inductance होगा circuit का जो की webber पर ampere में होगा और या फिर henry में होगा अब देखिए जो flux link हो रही है circuit के साथ अगर उसमें change आ रहा है change किसके वजह से आएगा flux में current की वजह से जो circuit में current pass हो रहा है गर current में change आ रहा है तो flux में भी change आएगा तो उससे क्या होगा कि जो emf produce हो रही है circuit में उसे हम कैसे induce emf को produce कैसे show करेंगे उसे show करेंगे v is equal to minus d phi upon dt से v is equal to minus d phi upon dt के अब देखिए यहाँ पे d phi इसको यानि कि d phi is equal to होगा l into dl के तो यहाँ पे l into dl put कर सकते हैं तो v is equal to minus l into dl upon dt ऐसे लिख सकते हैं तो v किसके equal लागए v is equal to minus l dl upon dt जो कि volts में होगा तो यह क्या होगा वोल्ट में होगा अब देखिए कि यह तो हम self inductance को कैसे represent कर सकते हैं self inductance किसी भी circuit का क्या होगा अगर किसी circuit का self inductance one henry है तो उसका जो emf होगा अगर one volt है जो induce हो रहा है circuit में और उस time पे जो current है current जो change हो रहा है किस rate पे हो रहा है one ampere per second में है तो वो क्या होगा self inductance को represent करेगा इसमें dl upon dt जो मारा होगा dl upon dt वो शो करेगा rate of change of current को time के साथ तो जो induce emf होगा current जो मारा emf induced हो रहा है current के बढ़ने से circuit में जो oppose होगा किस के oppose होगा decay of mean current आई की तो इस तरह से हम self inductance को क्या बोल सकते हैं कि जो भी self inductance L होगा उसे हम define कर सकते हैं कि जो emf induced हो रहा है circuit में जब current decay होगा अपने rate पे one unit per second पे यह self inductance को represent करता है तो जो inductance है वो एक important role play करता है हमारे circuit में अगर कोई भी change हो रहा है circuit में जो steady current है उसमें कोई भी change होता है steady current में circuit में तो वो क्या होगा oppose करेगा किसके through जो emf induced हो रहा है उसके through और क्यों self inductance की वज़ा से तो इसमें जो हमने equation की थी यह वाल equation इसमें negative sign लिया गया है इसमें क्या लिया गया है negative sign लिया गया है वो इसी वज़ा से लिया गया है जो कि lens law के according है जो emf set हो रही है एक particular direction में वो opposite होगी current के इस तरह से हम उसे represent करते हैं तो जो self inductance में single coil होगी single coil होती है और किसी भी circuit का self inductance क्या होगा जो properly जो property होगी circuit की अगर उसमें circuit में कोई भी circuit के current में change हो रहा है तो उस time पे क्या होगा emf induced जो होगी वो oppose करेगी change of current को ठीक है यही self inductance represent करता है या फिर कहें कि कोई circuit जिसमे current में changes हो रहे हैं तो जिसकी अगर current में changes हो रहे हैं तो जो उसके साथ magnetic flux link होगी उसमें भी changes होगे magnetic flux में अगर change हो रहा है तो उसके साथ साथ जो emf हो रही है produce होगी circuit में वो oppose करेगी change in flux को या फिर change in current को यही self inductance show करता है Thank you Thank you for watching this video और जादा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पर हमें subscribe कर सकते हैं Thank you Thank you